ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है Desh ki baat में, और आज हम Desh ki baat कर रहे हैं बीजेपी के वरिष्ठ सांसद Sakshi Maharaj जी के साथ। साक्षी जी, ब्रेक पे जाने से पहले आपने बात की थी कि साहब मोदी जी का नारा है सबका साथ सबका विकास, और इस नारे पर सरकार काम करती हुई भी दिख रही है, ऐसा लगता है। और आ, लेकिन अभी तक जो छः महीने सरकार के हुए हैं, लेकिन उन छः महीने में ऐसा आलोचक कहते हैं कि साहब बातें बहुत हो रही हैं, काम नहीं हो रहा है ज़मीनी स्तर पे, सिर्फ बातें हैं, हवा हवाई मामला है।
अंसारी जी, अंसारी जी, आप तो बहुत ही प्रबुद्ध हैं, बहुत समय से मीडिया से जुड़े हुए हैं। एक कहावत है, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। तो विरोधियों के पास आलोचना करने के अलावा तो कुछ रह ही नहीं गया है। मोदी जैसा युग पुरुष, मैं समझता हूँ भारत के सौभाग्य से वो इस देश के प्रधानमंत्री बने हैं। जिस व्यक्ति की सोच और समझदारी ने एक दिन में डेढ़ करोड़ गरीब लोगों के जीरो पेमेंट पर खाते खुलवा दिए हों, उनका एक एक लाख का बीमा करा दिया हो, और आज वो पंद्रह करोड़ से ऊपर पहुँच गया, क्या इतना बड़ा काम इन पैंसठ सालों में कोई कर पाया था क्या?
पिछले चार साल से पाँच साल से चल रही है।
अगर उनकी स्कीम थी तो उन्हें की क्यों नहीं थी? अब वो हर बात कहते हैं हमारी स्कीम थी। अगर हम झाड़ू उठाते हैं बोले हमारा झाड़ू था, हम महात्मा गांधी की बात करते हैं बोले महात्मा गांधी हमारे थे, हम स्वच्छता की बात करते हैं बोले चाचा नेहरू हमारे थे। सब तुम्हारे थे, तुम दलाली में लगे रहे, तुम घोटालों में लगे रहे, तुम देश को लूटते रहे और लूट लूट के पैसा सारे का सारा स्विस बैंक में भेजते रहे। तुमने हिंदुस्तान की जनता की परवाह नहीं की, हिंदुस्तान की परवाह नहीं की, सीमाओं की परवाह नहीं की। अब आप ये कहते हैं कांग्रेस वाले ये तो हमारे एजेंडे में था, तो इनसे बड़ा मूर्ख कौन होगा? जो तुम्हारे एजेंडे में था वो तुमने किया क्यों नहीं? आज मोदी जी ने विकास की जो रफ्तार पकड़ी है उसके आगे आप देख रहे हैं ना, हमने पहले नारा लगाया था अब की बार मोदी सरकार, फिर नारा लगाया बार बार मोदी सरकार, अब हमें लगता है कि हर बार मोदी सरकार, जहाँ चुनाव होगा वहीं मोदी, हरियाणा में मोदी, महाराष्ट्र में मोदी, अभी झारखंड में देखिए फिर मोदी, और तो और मुसलमान समझ गया है। तो अंसारी जी, मैं यहाँ कहना चाहता हूँ आपके सामने, ये प्रमाण रहेगा मेरा वचन कि जम्मू कश्मीर में भी मुसलमान मोदी जी की सरकार बनाने वाला है।
चलिए, उम्मीद करते हैं कि आपकी बात सच हो और सब जगह आपका और मोदी जी का चर्चा चल ही रहा है, जादू भी चल रहा है, वो बात सच हो तो देश में एक बदलाव आएगा। लेकिन ये जो कांग्रेस की तरफ से लगातार आरोप लगते हैं साहब मोदी जी के पास या बीजेपी के पास अपने महापुरुष नहीं है, इसलिए वो हमारे महापुरुषों पर कब्जा कर रही है, सब छीन रही है। पहले पटेल छीन लिया, गांधी छीन लिया, अब नेहरू भी छीन लिया।
देखिए, सती सूरमा महापुरुष, अगर कोई कहता है हमारे हैं तो उनसे बड़ा बुद्धि का दीवालिया कोई नहीं हो सकता। सतियों को, सूरों को, पीरों को, वीरों को, महापुरुषों को किसी व्यक्ति के साथ, किसी जाति के साथ नहीं जोड़ा जा सकता। ये धरोहर है राष्ट्र की और उनके नाम पर तुमने काम नहीं किया, तुमने सड़ा दिया, गला दिया, दीमक लगा दी। कम से कम मोदी जी ने आकर के और इन छोटे से पाँच छः महीने में ही अब आप रो रहे हैं कि वो, वो अरविंद कह रहे हैं कि मेरा झाड़ू छीन लिया, कांग्रेस कह रही है मेरा गांधी छीन लिया, और मेरे पटेल छीन लिए, कि मेरे नेहरू छीन लिए। तो इनके पास जैसे कोई मर जाता है ना, तो मरने वाले के घर में स्यापा करने के अलावा कुछ नहीं रह जाता। तो मुझे लगता है अब कांग्रेस के पास स्यापा करने के अलावा कुछ नहीं रहा। और ये लगता है कि रोने के लिए भी किराए पे बुलाने पड़े कुछ समय के बाद में, रोने वाले भी पैदा होने वाले नहीं है।
बीजेपी वाले कह रहे कि हमारे मुद्दे छीन लिए, सारे मुद्दे किनारे लगा दिए।
बीजेपी वाले?
अब तो मोदी मोदी है, बीजेपी कहाँ है?
नहीं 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 नहीं, बीजेपी मोदी तो हैं ही, पर जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय का सपना था अंत्योदय, मुझे लगता है उसका सबसे बड़ा प्रमाण नरेंद्र भाई मोदी हैं, जो बहुत छोटी सी जात में, बहुत छोटी सी जात में, एक तेली जात में पैदा होने के बाद चाय बेचने वाला आदमी इस देश का प्रधानमंत्री बना है। तो एजेंडा ये बीजेपी का है, ये कांग्रेस लिमिटेड कंपनी नहीं है, माँ और बेटे वाली कंपनी, ये ऐसी पार्टी नहीं है, ये पार्टी गरीबों की पार्टी है, ये लोकतांत्रिक पार्टी है। इस पार्टी में एक सब्जी बेचने वाला हरियाणा में मुख्यमंत्री बन सकता है, चाय बेचने वाला प्रधानमंत्री बन सकता है, उत्तर प्रदेश में किसनी करने वाला, क्या खेती करने वाले कल्याण सिंह दो बार मुख्यमंत्री बन सकते हैं, शिवराज सिंह चौहान जो नुनेरी जात के आते हैं वो मुख्यमंत्री बन सकते हैं। मुझे लगता है इस देश का भविष्य केवल भाजपा के साथ जुड़ा हुआ है और सौभाग्य से भाजपा को नरेंद्र मोदी जैसा नेता मिल गया है जो भारत के भाग्य विधाता हैं। हम चाहेंगे कि भगवान की कृपा बनी रहे, किसी की नज़र न लगे और ये मोदी को ऐसे ही आगे बढ़ता रहे, देश का विकास होता रहे।
मोदी जी के आने के बाद सब कुछ मोदी में हो गया है। जो बीजेपी के जो कोर इश्यूज़ थे, अयोध्या का इशू था, 370 था और कॉमन सिविल कोड था, अब उसकी बात नहीं होती है, सब छोड़ दिया।
नहीं नहीं, देखिए मोदी जी जब लोकसभा में गए थे तो हमने अपने एजेंडे में अयोध्या के मंदिर को रखा था, आज भी है, लेकिन अयोध्या के मंदिर से पहले और बहुत सारे से मंदिर हैं। इस, इस देश ही एक बहुत बड़ा राष्ट्र है, ये एक मंदिर है, तो उस, उस मुद्दे को छोड़ा नहीं है, वो ही मुद्दा है। जहाँ तक धारा 370 का प्रश्न है तो विस्थापित सारे के सारे ब्राह्मणों को भेजने का काम किया जा रहा है, वहाँ काम हो तो रहा है, लोग जा ही रहे हैं। धारा 370 जिसमें विधान पड़ रही थी वो विधान तो हट ही रहा है। आखिरकार जो विस्थापित थे उन लोगों को वहाँ भेजा जा रहा है, व्यवस्था की जा रही है, पैसा दिया जा रहा है, सारे का सारा काम किया जा रहा है। तो ना तो मोदी मंदिर के मुद्दे से हटे हैं, ना कश्मीर वाले मुद्दे से हटे हैं। और मोदी ने तो कमाल कर दिया, मैं नहीं आया हूँ, गंगा ने बुलाया है। गंगा के नाम पर एक मंत्रालय, बना करके और सारी नदियों को जोड़ करके देश का विकास करने का। मुझे लगता है मोदी की एक एक सोच इतनी राष्ट्रवादी सोच है कि कांग्रेस या अब अब सबके सब मेढक इकट्ठे हो रहे हैं। आपने देखा मुलायम सिंह जी का? अब ये सब मेढक इकट्ठे होंगे, इन मेढकों को एक तराजू में तोला नहीं जा सकता। सब इकट्ठे होकर मोदी को गाली दे सकते हैं, पर मोदी जी का, बीजेपी का कोई बाल बांका कर नहीं सकता,
जो जो आप कहते हैं कि साहब ये अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा है जो पूरे भारत में दौड़ा फिर रहा है, कोई पकड़ने वाला नहीं है।
कोई पकड़ने वाला नहीं है। एक अश्वमेध का घोड़ा ऐसा है कि इस हिंदुस्तान में इसे पकड़ने वाला कोई पैदा ही नहीं हुआ और विश्व के लोग सम्मान कर रहे हैं, सब मान रहे हैं। तो मुझे लगता है कि सारी इन पार्टियों को भी मोदी जी के आगे नतमस्तक होना चाहिए राष्ट्र के लिए। अगर उनके दिल में राष्ट्र के प्रति सम्मान है तो राष्ट्र से बड़ी कोई पार्टी नहीं हो सकती, राष्ट्र से बड़ा कोई व्यक्ति नहीं हो सकता। और मोदी राष्ट्र के सम्मान में इतना बड़ा काम कर रहे हैं। जब अमेरिका में मोदी मोदी हो रहा है, जब ऑस्ट्रेलिया में मोदी मोदी हो रहा है, जब जापान में मोदी मोदी हो रहा है, जब चीन में मोदी मोदी हो रहा है, जब लंका में मोदी मोदी हो रहा है, तो हिंदुस्तान में मोदी मोदी हो रहा है, ये कौन बड़ी बात है? इन कांग्रेसियों को, सपा बसपा वालों को भी मोदी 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 करना चाहिए, तभी इनकी जान जान बचने वाली है, अन्यथा बचने वाली नहीं है।
चलिए साक्षी जी, आपने Desh ki baat के लिए वक्त निकाला, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे बीजेपी के वरिष्ठ सांसद Sakshi Maharaj, जिन्होंने दिल खोल कर अपनी बातें की और हर मुद्दे पर बेबाकी के साथ अपने विचार रखे।
धन्यवाद सर।
तो अब इस एपिसोड में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी किसी और शख्सियत के साथ, कुछ और मुद्दों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।